नमस्कार साथियो रादे रादे जैश्री कुष्णा स्वागत है आप सभी का NDC क्लासेज के इस निर्श सुल्क ओनलाइन प्लेटफरम पर आपके 20 मैं हाजिर हूँ अज्यस्थार राजस्तान की जियोग्राफी लेकर आपको पता है कि मैं आपके सामने राजस्तान की पूरी की पूरी जियोग्राफी लेकर आ रहा हूँ राजस्तान से समद्धी जो भी कंटेंट आपको मिलेगा वो यहां पूरा का पूरा यहां पर करवाया जाएगा तो लाइव सेशन में पिछले लाइव सेशन में आपको बताया था कि प्रशनोतरी के मादें से लेकिन आपके कमेंट देखकर आप लोगों ने कहा कि सब थियोरी पहले करवा दीजिए तो उस थियोरी गत यानि कि फिर सर ने कहा कि हम पॉइंट टू- है और राजस्तान का जो आपको पहले पताये कि बदल चुके एक हुआ कि न really बन गए तीन नही संभाग की बात है तो बड़ी बात नहीं है औरThis specialists करेंद में एक तो उसके अंदर में देखे ईए ते वो बिलकुली सिंपल कॉश्चिन ते तो उसके नहीं है कि नएज ओर लो पूरा करेंगे तो आप सबसे पहले तो सभी त्यार रखें अगर हम मेप के द्वारा जियोग्राफिक को समझने की कप्रियास करेंगे तो हमें ज्यादा असानी होगी और दूसरी चीज रखेंगे अपने करेंगे तो साथ साथ में जैसे मैं आपको करवाँगा पूरा का पूरा तो वह आप क्या करोगे एक रिजिस्टर के अंदर उतार लेना जब अब पूरी जियोग्राफिय हो जाएगे तो आप देखो के आपके पास पूरे के पूरे साल गर्वित नुट यह नहीं है कि मैं ठीक है तो हम शुरू करते हैं पहले क्लास से ठीक है देखो सबसे पहले क्या चीज़ है हम राजस्तान की स्थितिय विश्टार के बारे में पड़ेंगे और सबसे पहले आता है अपना नामकर्ण की राजस्तान का नामकर्ण किस परकार से हुआ सबसे पहले इसको क्या कहा जानके किस प्रकौर पढ़ा उसको समेंदानिक मैने उसको पहले क्या करता था इस oike किया नाम के уже 3 नाम्करन इसको मरुबार्व देश अधिनामों से जाना जाता है लेकिन हम बात करें पिसको बन रिगवेद के अंदर भात करें तो इसको क्या कहा जाता है वाल मिक्की ने इसको क्या कहाया है इस को पता वह यह से वह बदल यह ना वह नहीं बदले है वह वह रुишन लेगते हैं पीछे रिग्वेद के अंदर सबसे पहले बताऊ कि रिग्वएद के अंदर इसको राजस्तान के क्या का जाता तो रिगवेद के अंदर कहा जाता था इसको अगर वाल्मिकी रमायन की बात करें कि रमायने क्या जाथा इसको यह नहीं है आगे देखो अगे देखो राजस्तान सब्द का सबसे प्राचिंतम लिखित उल्लेक यानि की राजस्तान है तो उसमें मिलता है तो वह मिलता है अपने बसंतगर्द शिला लेक के अनदर मिलता है जिसमें राज़स्थान या नम है राज़स्थान जिद्या नोट करना इस बात को क्या नाम मिलता है बसंदगर सिलालेक में मिलता और राजस्तानिया दित्य नाम मिलता है का प्रियों किया गया है अगर बसंदगर सिलालेक की बात करें तो बसंदगर सिलालेक है कहां कब का है अगर इसकी बात करें तो बताओ कहां का है और कब का है तो अगर हम बात करें यह है कहां का तो यह सिरोही का है कहां का है लिए कोग करें का है तो यह अपने मिलता है 600 इसके बारे में अगर हम बात करें और किस्टे समंधित वर्णन मिलता है अगर यह बात करें किस से समंधित है यह सावणा दौन से समयन दित हैं अगर एक बात और करें हम एक बात और करें तो ये कहां पर पाया जाता है तो वहां पर चिरोई के अंदर बसंतगड के अंदर कहां पर बसंतगड के अंदर खिमल माता का मंदिर है क्या है खिमल माता का मंदिर है लगा हुआ है जिसके अंदर राजिस्तान्य दित्यन नाम का उलेक मिलता है इस के अंदर दास्पर्था का विड्नन भी मिलता है देखने को ठीक है यह सिंपल चीजे है और यह कुस्ट्छ सरी और पोटे होते हैं वो सबसे ज्वाहर्द होते हैं इस बात वी यह में ध्यां रखना है ठीक है तो मैं एक बार दोबारा कह रहा हूं कि आपको यह सारी चीज़े एक रिजिस्टर के अंदर उतारनी है आपको सार गर्भी रूप से इसको पॉइंट टू पॉइंट लिखते चलना है ठीक है आगया समझ में कोई दिक्कत प्रेशानी मेरे इसाब से नहीं होने चाहिए अब देखो अब क्या चीज़ है कि इस भूबा के लिए राज्यस्तान सब्दगा लेंग्वेश चैंज दूरी यहां पर इस बात का ध्यान रगन किसी पुस्तक में राजस्तान सब्द का किसी पुस्तक में क्या चीज़ है किसी पुस्तक में राजस्तान सब्द का सरवपर्थम उलेग यानि राजस्तान जो सब्द है उसका उलेग अगर हम देखें तो सरवपर्थम कहां पर मिलता है तो मुहनोत रेंड सीरी खेयात में कि किया गया है राज्जस्तान सब्दि वह मिलता है मुहनों तने प्रिक्षित के बारे में अग मिलता है इसका रचनाकाल करें तो यह अपने अब जाएगा थोला सो पेंट सटीस वी अगर बात करें तो यह किसके दर्बार में थे या फिर कह सकते हैं यह किसके दर्बार में दिवान थे तो जोदपुर के महराजा थे कौन थे रजस्तान सब्द का प्रियोग किया गया है किसमें किया गया है महण अतने शीरी खियात के अंदर किया गया है अगर हम इसकी बात करें तो यह इतिहासिक गरंथ भी है यह पर्थन इतिहासिक गरंथ भी माना जाता है ठीक है जो किस बासा में है अगर बात करें तो यह डिंगल बासा के अंदर है इस बात का में भी फड़ा द्यान रखना है ठीक है अगर इनकी बात करें कि इनके अन्या रचना कौणची यह तो मारवाट रा प्रग्रणारी विगत है जो जोद्कूराजय का गजेट यह भी का जाता है किनकी है मोणोत नेंशी की है अगर हम आगे बात करें लेखक वीरबा क्या है लेकर वीरबान की पुस्ता कौन शी है राजपूप राज रूपक में भी राजस्तान सब्द का प्रियुक किया गया है इस बूबा के लिए ठीक है इसको देखो के लिए राज राज रूपक राज रुपक का और रटना काल रटना की बात करें-तो ति सेब्स करएं बात करें राज रूपक और बातें इन दोनों की फ़ाफफिश्तान सब्द का मिलता है लेकिन जिए किस के लिए ब्रयोक किया गया है तो यह दोनों ही इस दूंढा के लिए नहीं है यह तो रजा के निवास्थान के लिए या फिर उसकी राजडानets लिए किसगे लिए है राजा का जाका निवास्थान या धिर राज constituNe के लिए ठीक है समझ में आगी आगे देखो कि इस भूबा के लिए सबसे पहले भूबा के लिए जिस समय राजस्तान है इस राजस्तान के लिए सरोग पर्थम राजबुताना नाम से क्या नाम है राजबुताना नाम का सरोग पर्थम पर्योग जोर्ड थोमस ने किया था इस क्यों थे इसकी बात करें तो यह थे जो मराठा साकते दोव्त राव सिंदिया उनके अंग्रेच जी कमांडर थे ठीक है और ने सब से पहले 1800 के अंदर कब किया था 1800 के अंदर इस सब्द का उलेख किया था कि राजपुता ना इस भूबा के लिए राजपुताना सब्द का इस्तेमाल किया था यह बात हमें अगर सब्बूत के रोप में पूछ रहे जाए कि ये सब्द रहां पर लिखा हुआ है कि राजपुताना सब्द का प्रेव तो यह मिलता है अपने विल्यम फ्रैंक्लीन विल्यम फ्रेंक्लीन वीलियम फ्रेंक्लीन के एक कुछ तक्दीब वो आई थी अठारा सो पांच के अंदर आई थी ठीक है तो उस पुछ तक का नाम क्या था तो उस पुछ तक का नाम था मिल्ट्री मेमोयर्स ओग मिस्टर जोर्स थोमस इसके अंदर ये कहते हैं वीलियम फ्रेंक्लीन की जोर्स थोमस ने सबसे पहले सवतंतर रूप से इस भूबबा के लिए राजपुताना सब्द का प्रेयोग किया है ठीक है आगे बाद समझ में यहां कोई समझ्या ठीक है कोई समझ्या नहीं है लिखते रहना है सास आपने ध्यां रखना इस चीज़ का वो पॉइंट टू पॉइंट जलेंगे हम कोई दिक्कत वाड़ी बात नहीं है यहां पे ठीक है देखो आगे आगे देखो इस भूबभा के लिए राज़स्तान सब्द का कि receive दियुकत आपना राजस्तान उस बूबभा के लिए राजस्तान सब्द का पहला पुरियूकरता कौन दे उसके बारे मिन बताना है तो वो उन थो जहेगा हम हम क्या कहते हैं गोडे वाली बाबा के फाले जली और नाम किया बाबा घ्राइब veux पुष्टक का नाम है अगर इसी पुष्टक का दूसरे नाम पुष्ट दिसेंट्रल एंड वेस्टन राजपूर्ट स्टेट्स ऑफ इंडिया अगर इनके परकाशन वर्ष की बात की जाए यानि कि यह परकाशन कब हुआ था है इनका परकाशन दो बागों में भाता इस बात अगर हम बात करें कि इसका संपादम किसने करवाया था संपाद्र संपादन की बात करें तो इसका संपादन करवाया था वीलियम पुरूप और कर्riz जैंश्टोड एक बात और कहते हैं कि इस भूबा के लिए रजवाडा या रायそうですね असके यह किस को की थी अपने गुरु घंगे अगर बात करें समर पित किसको की थी समर पित समर पित के थी इनके गुरु थे यती ग्यान चंद्र यती ज्यान चंद्र कहां के थे मांडलगड भीलवण ठीक है आगे हम बात करें आगे बात करें तो देखो कि राजस्तान के एकिकरण के दुरान पहली बार ये बात करें तो साथ चलुठों में हुआ था लेकिन राजस्तान के एकिकरण के दुरान पहली बार इस सबत का प्रियोग और, कि राजस्तान सब्द यानि यह कौन सा चरण था अगर बात करें तो कौन सा चरण आजाएगा दूसरा तरण और इसका नाम क्या रखा गया था नाम रखा गया था पूरव राज्विस्थान संग जिसकी राज़दानी किसको बनाया गया था नखना है जब यह चीज तो अंदर एकषिक प्रविस्थान नाम था पूरव राज्विस्थान संग था ठीक है कोई समस्या ठीक है चले आगे कि आगे देखें कि आगे आगे आजाएगा अपना कि राजस्तान सब्द को स्वेंधानिक मानिता राजस्तान सब्द को स्वेंधानिक मानिता कि अगर बात करें तो क्या आजाएगा कब मिली थी 26 जनवरी 1950 को मिली थी 26 जनवरी 1950 को मिली थी 26 जनवरी 1950 को बात करें तो 26 जनवरी 1950 को क्या हुआ था तो भारत का स्विंधान लाग भुआ था उसी समय इस राजस्तान सब्द को राजस्तान की भूबार को राजस्तान सब्द को स्विंधानिक मानिता भी इसी दिन मिल गई थी इस बात का में हमें ज्यान रगना है तो इस समय 26 जनवरी 1950 को कौन सा चरण था तो उस समय था अपना लगू हुआ है उस समय क्या हुआ था इसको स्वेंदानिक माने चामिल गई थी कोई बड़ी बात नहीं है यह पढ़ते आए हैं पेले भी थी ठीक है तो इसमें चिंदा करने क्या आप सकता नहीं है आगे देखो आगे हम बात रहे हैं तो वर्तमान सोरूप राजस्तान का वर वह एक नॉमबरी डिक शपन यायाक उने पूंस मैं उससमें क्यूस्त घ्रण को हम इस समय व्हिंटी सयनकों आम अल्वन जो पिच्छे रह गया था श्रोई के अंदर और जालावार से समद्धित जो भी एक-दो छेतर थे उनको भी मिले अगया था ठीक है तो यह था तो यह था एक ही करन की प्रक्रिया क्या होगी थी एक ही करन राज्यस्तान का अर्तमान सवरूप भी हमारे सामने आ गया था ठीक है तो एक बात द्यान रखना है इस चीज को जो मैं करवा रहा हूं तो देखो मैं इस केमरे को पहली बार इसकर रहा हूं यह ज्यादा आदत नहीं है मुझे तो होना सभाविक है मुझे होगी इस परकार की तो आपको द्यान रखना है कि इस चीज को इग्नोर करते वे जो मेरी गब्रावर है उसको आपको इग्नोर करना है केवल आपको इस कंटेंट पर द्यार रहा हूं तो यह आ गया समझ में कोई प्रिशा नहीं कोई बड़ी बात नहीं राजस्तान को सभिंधारिंग माने तक सब्सक्राइब को राजस्तान का वर्तमान सवरूपा यादा एक नहुम्ब्र निश्यों सब्सक्राइब को जब राजस्तान की जो एकिकरन की प्रकिरिया थी पूरी हो गई थी अब चलते हैं mosquito राजस्तान के हश्थिव को यह जी कि आएंगना लोब में रहे सकी स्धिटि कहां वेश्दान की स्थेथी वहारत के अंदर राजस्तान की स्थेथी कहां पर इस बात का अगर और हम जिखर करें तो यह देखो कि अगर सबसे पहले देखो विस्व में राज़तान गस्तिती चाह चीज़ें विश्व में राज़तान थी सब्सक्राइद प्रशांज्ट से रह्ष्टी से उत्री गोलार्ड में जिस्तित अप्राइद सी रहती है अब देखाएं में इस देखाए है इस बात का द्यान है कोई दिक्कत नहीं है अगर हम बात करें कि अप्छांसे दरश्टी से उत्री गुलार और देसांत्रे दरश्टी से पूर्वी गुलार यानी कि यह देखो अगा कि उपर क्या जाएगा उत्तर नेचे क्या जाएगा इधर क्या होगा पूरो और इधर अब उत्तर दक्षिन पूरो उपस्तिंग यह चार दिसाइए हैं अगर हमके कौन की बात करें तो कौन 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 कि इधर आजाएगा अबना वाई वेकोन और इधर आजाएगा इशांग ठीक है यह हो गया आधने कौन और यह हो गया निरित्टे पॉर्ण के अंदर स्थित है तो अपने ध्यारग ना उत्तर पूर्वी गोलार्द कौन सा आजाएगा अगर विश्व में बात करें तो यह आजाएगा यह आजाएगा इस जगह क्या है राज्टास scalar तो कौन से के अंदर होगा इसान कोमें होगा अगर विश्व में बात करें तो कौन से कौन में होगा इशान कोमें होगा और इसाउगी उत्तर पूर्वी गोरिश्व का है अगर हम बात करें ऐस्याम जब अगर हम बात करें बात के अंदर कि बात करें तो तो तर पस्चिम है उत्तर पस्चिम पस्चिम तो अपना वह यानि कि राजस्तान है जो विष्षव एस्या महादवीक और भारत के अंदर इन और और बारत की बात करें तो निर्ट्य पोन के अंदर और बारत की बात तो उत्तर पस्रिम यानि की वाइव एकोन के अंदर समिल नहीं तो यह अपना आजाएगा जो ग्रीन विच्ट समय करें दा दाह्तता है और यह आजाएगे अपनी वुमद दे रिखा जाता है और आगे बाद समझांग आगे अगह से पूसी ऑफ्ल मसर्मात स्थित है है इंदर यह हो उत्री उथी फुर्वी गॉलाद है यह फुर्वी तो राध्टान की दिए जो है proceeding करँकर हिए उत्री बाग में हमारा रांज सतान एसे इस बात का भी द्यान ठीक है कोई समझ्या नहीं है चले आगे आगे देखें बारत के अंदर राजस्तान की स्थिति की बात करें तो पहले बता जिया था यह अपना क्या है राजस्तान आ गया कौन से जिसाम है यह उपर आ गया उत्तर और यह आ गया परस्टें कॉanh की बात करें कौन कों सा कोण बताया था एक कोई समझ्या चलें अगे ओधिध प्रकरेख करकर रूचर्चर क्या है जो साथे तिस डिग्री ऊतरी एक्षाट से जो गोजरने वाली रहा हैalo को करक रेखा है यानि कि 21 को करक रेखा के उपर सूर्य समगता है उस स्थिति को क्या कहते हैं इस बारे में देखें राजस्तान का अधिकांस वाग करक रेखा के उत्तर में स्थित है इस बात का द्यारगना फिर है करक रेखा की राजस्तान में लंबाई राजस्तान में लंबाई कितने जिए यह आ जाएगी सिक्स किलोमेटर इसकी पूरी की पूरी लंबाई है अगर हम बात करें कि राठ्याश्टान के कहां से गुजती है तो कॉन से जिलों से गुजती है बोजटी आहिंक तो कौन कौन से जिले हो जाएंगे बहुत एक है मांस वह झालों है दूसरे जुली की बात करें कौन सा जाएगा कोंगर पूर आजएगा अगर बांस वड़ा की बात करें तो बांस वडा की कौन सा सहर है जिसके ऊपर जो करकरेखा का प्रभाव करकरेखा यानि कि सूरे सिधा समकता है 21 दून को तो वो आजाएगा यानि कि कहां से करकरेखा गुजरती है तो वो आजाएगा कुशलगड कुशलगड कैसे कुशलगड कैसे कुशलगड ठीक है कौन सा गाम है चीख लिगाम है यानि कि जब करक रेखा चीख लिगाम से गुजरती है यानि कि सुरे सिधा चमकता है तो लोगों की दूप से क्या निकलती है चीख निकलती है इस बात से आपर ध्यान रख सकते हो कि करक रेखा का दूंगरपूर का दक्षनी भाग है कौन सा बाग दक्षनी बाग है वहां से गजरती है करक्रेखा यानि कि रोगादाओर जिल्डा है अगर हम बात करें कि सब्से नज्दीग जिल्ला मुकैले कोन सा है सबसे नस्दीक जिल्ह मुख्याले की बात करें तो कौन सा जाएगा मैं यह बतो कौन सा जाएगा बतो को मैं सबसे है जिल्ह जिल्ह क्याल Warszawa कौन सा आजाएगा बांस वाड़ है अगर हम बात करें कि सबसे दूर जिला मुख्याले कौन सा होगा जिलों का चेंज हुआ है तो बताओ कोई परिवर्तन हुआ है कि इसके अंदर अगर दूर की बात करें तो कौन सा आजाएगा बूर की बात करें तो आ जाएगा गंगा-नगर किसी परकार को कोई परिवर्तन नहीं हुआ है कि सबसे उत्त्री दिसार के अंदर सामिल है ठीक है पहले भी था आज भी है किसी परकार कोई परिवर्तन नहीं है हेङ है आगे देखो करक करेकार 2008 एक्षज्जून को क्या होता diktate againakah पर सुर्य सिधा समझता है क्या हूता है सिधा समझता है करगेखा पर 21 इसनों को सुलय है सीधा समझता है तो स्थान कौन कौन से होंगे बांसवडा और अधर नुवर दो हैं जहां से करकर गुजरती है तो वहां पर सिद्धा गुजरता है यानि कि वहां पर क्या होता है जब 21 की दोपर होती है तो वहां प्रसाइब नहीं बनती है परसाइब नहीं बनती है वहां पर इस कारण से उसको क्या का जाता है नो सेडो जोन का जाता है कि नो सबसे अगर बात करें कि करक रेखा पर सूर्य कहां पर समकता है तो वह समकेगा बासवड़ा जिला अगर सूर्य की कि तिर्चापन सर्वादिक कहां पर होता है तो सर्वादिक तिर्चापन तिर्चापन की अगर बात करें तो गंगानगर जिला आ जाएगा इस बात का भी हमे तो दो बार काड़ती है कि इस पर कार के काम करती है क्यों ये यहां से काड़ दिया नदी करती है दो बार काड़ अगर यानि कि तू उल्टा यू बना रही है तो नहीं काड़ती है यह देखो यहां से काड़ दिया करती है इस बात का भी द्यान रखना है रागी इसमें किसी प्रकार की समझ यह नहीं है देखो चीजें बता देना सथ में कोमेंट के मादें से बता देना की सर् यह सई है यह गलत है अगर किसी परकार की एक दो चीजें हो सकती है जल्द बाजी में गल्थ बता दीजाए लेकिन मैं प्रयास यही करूंगा कि आपको कुछ गल्थ नहीं पताहए जो भी टोपिक है पूर अच्छा पड़ा लग रहा हूं नहीं पड़ा रहा हूं तो उस बारे में आपको कमेंट के माधिन से आपको पूरा-पूरा बताना है अगर किसी लग रहा है कि मैं कमेंट क्यों परूंगा इस बात जिए रखना है आपको पूरे के क्या सा पड़ाया कौन सी चीज रह गई कौन सी चूट गई और कौन सी चीज़ें आपने पड़ाई है वह सारी की सारी चीज़ा आप फिस एक्षांश्य विस्तुय विस्तुय विस्तार के साज इस इसे यहां पर रोट लेना ही नहींना ज्यादा लोड नहीं बिलकुल भी स prêt ति क्या आगया कोई दिख्ञोंसले यह देगो राज़स्तान का विस्तार की बाथ करें क्या चैन्स हुआ है क्या नहीं वह ना को है को अधिकत नहीं वही चीज़ से तीज डिगरी बारा मिनट उत्री एक्षांस और देशांत्रिया की बात करें तो धार हमама ли गोलार्द आचे स्बिकी बात करना है कि अगलोग के हम देखें तो हमारा जो राजस्तान है कि सपॉन से बाग में सित है तो उत्तर और पूरी गोलार्द में यानिके उत्तर पूर्वि गोलार्द dz ó तो उत्र पूर्वी गुलार्द के ही अक्षांस है अक्षांस कि अजसांस हो जाएगा और ने सानत्र किसमें हो जाएगा पुर्वी सबात बात का भी द्याहां रखना है कई लोग गल्द कर देते हैं इस बात का थोड़ा विशे ज्याहां रखना है ज्यादा बड़ा पुर्वी देशांतर से साक्षांस एांतर मिनट अगर हम इनकी बात करें कि extremelymen अक्षांस यह कितने मिन एकषांस हैक desert आजाएगा साथ डिग्री गोग नो मिनट्ट अप्सांश से विश्तार इसका अप्सांश कितना है साथ डिग्री अगर देशांतरिय विश्तार की बात करें तो कितना आजाएगा आठ डिग्री सेंतालीस मिनट्ट है देशांतरिय विश्तार समझें आगया एक चीज हो रहे है यह स्पेशल लिखा हुआ है कि सिंद्ट है जिला सट्र डिग्री सब्सांतरिय यह मोश्ट लगकरें 5 202 जेश्तां करेंग़ इसके बारे में तो 20 breakout 510 पूर्वी dio तो आज厨 है तो आगे करेंगे बात राजस्तान के सबसे पूर्विस्तान के सबसे सबसे पस्तमिस्तान के सुर्योंस ने सबसे पस्तमिस्थान के सुर्य उद्या में कितने मिनिट का फर्क रहता है तो अगर उसकी बात करें तो कौण वेधकित न इत्ता है तो बैंत्स चिसघ्ट का डियारफ न है सब्सक्राइब करें डिया यह अदèse देग्री सब्सक्राइब यह बात करें तो यह देसांत्रिय रेखाएं क्या होती है खड़ी रेखाएं होती है इस एक देसांत्रिय रेखाएं के अंदर चार मिनट का अंत्र होता है कितने मिनट का अंत्र होता है चार मिनट का अंत्र होता है तो यह जो देसांत्रिय विश्तार है वो आठ डिग्री 47 मिनट का है कितना है लेकिन यह जोग पर 46 मिनट का समय है इसकी वेल्यू में तीन मिनट आजाएगा अगर साथ होता तो पुरा पुरा 9 से गुणा करने पर कितने मिनट का जाता अगर इसकी अग्जेक्ट टाइम की बात के तो यह आजाएगा 35 मिनट अठें तो अच्छा जाता है यह मत लोगा पुचा नहीं जाता पुचा जाता है यह कोश्चन आठें पैंटीस मिनट आठ सेकेंड आ जाएगा ठीक है और सबसे बड़ी बात यह है ठीक है आगया तो चाहिए तो सबसे पूर्वी इस्तानों पर सुरिय देवासाजितान के सबसे इस्तान के शुरियोदे में लगवग पैंटीस मिनट का हंतर रहता है अगर एक्जक्ट टाइम की बात पर तो पैंटीस मिनट आठ सेकेंड का समया रहता है इस बात का दिया रखना है ठीक है आगे चलते हैं यह देखो राजस्तान का में विस्तार से समझता है कि ल सब्सक्राइब तो यह इस प्रकार से है यानि जो आड़ी रेखाए हैं वह क्या आपके लाएगी इसके अलावा यह देखो यहां पर क्या जाएगा इस बात का भी द्यान रखना है कि यहां पर दोलपुर पर मत कर देना कहां पर है जाता कहां तक है क्या कर देते हैं कि जो देशांत्र विस्तार कहां से शुरू हो रहा है इंग्लेंड जो इंग्लेंड राजस्तान के कौन सी दिसा में है तो अगर बात करें तो वह पस्तिम दिसा जिरो एक दो तीन चार इसे करते करते इनकी लंबाई और चोड़ाई की बात करें तो आप हमें ध्यान है कि राजस्तान की जो चोड़ाई है वो राजस्तान से लंबाई से ज्यादा है तो कितनी हो जाएगी 869 km अगर लंबाई की बात करें कितनी हो जाएगी 86 km कोई समझा नहीं है इसमे यानि कि जो खड़ी रेखाएं होगी वो तो कौन से देशांतरी आड़ी रेखाएं होगी वो कौन से होगी अच्छा दिया और लेखाई होगी ठीक है इनके राजस्तान में सरोपरत्मसुर्य दे वह सुर्या सुर्य कहां पर होता है हो सिल्हावट लिख सब्सक्राइब होगा मैं जहां पर सुर्या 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 सुट में अगर पूस यह नहीं है तो सिलावट में होता है अगर पूछ कि राजस्तान में सबसे बाद में सूर्य अस्त कहां पे होता है तो कहां पे होगा कट्रा में अगर पूछ कि राजस्तान में सबसे पहले सूर्य अस्त कहां पे होता है कि इस बाक का धर रखना है कि जहांपर पेर्ब पहले होगा तक में धोलपुर के अदर अप पेले पहले पॉन आपके अठाहिए इसे बात का क्यु में है नहीं को तो है ठीक है कि अगर बात करें राजस्तान में सरोपर्तम सुर्य दे वह सुर्या सुर्या कहां होता है तो सिलावर्ट होता है यह राजा खेड़ा तैसील है राजा खेड़ा ठीक है, शुर्य पहले पुरो के शतनों पर, शुर्य उद्ये, शुर्य पहले पुरो के शतनों पर उद्ये, वे, आस्ट उता है, इस बात का ध्यारखना है, ठीक है, अधर बात करें, तो सूर्य बाद में, पर सिमिस्तानों का, उद्येव है, अस्त होता है। तो यह उद्धे पहले का ओपर होगा पूरव के श्तानों पर होगा अगर बाध की बात करें तो पस्चम के स्टनों पर बाद में वद्धे ओगा ठीक है उपिस्तार से सीम्पल सीचाइं, ठीक है? चले आगे, आगे देखो रज्जश्तान की demonstrate वे PBT, यह दुबारा आ गया बैसे में दुआएरा समझी रहे है न आपने, फिर्या mosquito, यह क्या लिखानगार, रज्जश्तान की उत्तर से दक्षेंड नंबाई कितनी है? सब्सक्राइब क्या पता है यह जो लंबाई थी वह कितनी थी आर्टो सब्सक्राइब और यह कोणा गाउं गंगानगर से बोखुंड यह फुड़ा मिस्प्रिंट हो गया बोरकुंड यह ठीक है इसके लंबाई भी कितनी है 826 किलोमेटर है अगर हम राजस्तान की पूरो से पस्टिम लंबाई की बात करें यानि कि जो राजस्तान की चुड़ाई की बात करें तो कितनी आ जाएगी एट 49 किलोमेटर ठीक है अगर हम बात करें चिलावट राजस्तान से और को रहा सा होगा सिलावट तेसel कौन से है राजसेटा Blue है कि अगर बात करें पस्टिम स्थान क्वण पस्थान कौन सा हो जाएगा कट्रा हो जाएगा अगर तैसिल के बात करें तो सम तैसिल आ जाएगे अपने इस बात का अभी हमें ध्यान रखना है ठीक है अब देखो वापिस सब्सक्राइब फिछ एक बाद मेप के अंदर यह होगे लंभाई और चोड़ाई अगर यह पूछ लिया जाए विकर्ण की लंभाई किस परकार से यह क्या है उत्तर अ कुरों इसकी बात कि जाए कि उत्तर पस्चिम से दक्षिन पूरुग की लंबाई कितनी है विकरण की लंबाई कितनी है तो यह इपनी आजाएगी 850 किलोमेटर कितनी आजाएगी 850 किलोमेटर आजाएगी खुबर कि पूजई हूँ उत्तर पस्चिम से दक्षिन पूरुग की लंबाई उत्तर पस्चिम से दक्षिन पूरुग के राज्यस्टान की लंबाई की बात की जाए तो कितनी हैं कि अगर यह पूज़ लिया जाए कि उत्र पूरों से दक्षण पस्चिम की अगर लंगाई तो वह आ जाए कि अपनी 784 किलोमेटर कितनी आजाएगी साथ सो तो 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 राश्ची किलोमेटर ठीक है यह होगी बात क्या पूज़ लिया जाए विकर्णों की लंगाई एक तरफ से कितनी आजाएगी अगर उत्तर पस्चिम से दक्षण पूरों की लंगाई पूज़ लिया जाएगी उत्तर पूरों से दक्षण पस्चिम की लंगाई कितनी है तो 744 किलोमेटर ठीक है एक जीज़ पूज़ लि अंतर की बात की जाए तो कितना आजाएगा 43 किलोमेटर ठीक है अगर इन विक्रणों की लंबाई में अंतर की बात की जाए तो कितना आजाएगा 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 विक्रणों की लंबाई में अंतर के बारे में कुछ लिया जाए तो कितना आजाएगा 66 यानि कि 600 km आपका अंसरो हो जाएगा इस बात का भी हमें ध्यान रखना है सिंपल सी चीजी है ठीक है सलें आगे हो गया हुँ है यह भी हो गया ठीक है आगे देखे राजस्तान का मद्यवर्ति जिल्ला अगर हम मद्यवर्ति जिले की बारे में बात करें नागोर आजाएगा किसे के दिमाग में आ रहा होगा किसा डीट वर्णा गुचामन नहीं हो गया नागोर ही है ठीक है इस बात का द्यान करना है मद्यवर्ति जिला कौन सा है नागोर है और मद्यवर्ति गाउं कौन सा है अगर यह पूच जाए तो लाम्पो लाई गाउं है मेर्ता तैसिल के अंदर लोग क्या बेठे हैं एक मद्यवर्ति गाउं है वहां पे लेंप लेके बेठे हैं और बता रहे हैं कि क्या है अमारा जो गाव है वह मद्यवर्ती गाव है राध्यस्थान का ठीक है इस परकार से आपकर जोड़ सकते हो लांपो लाइट यह तो किसने मान रखा है आयोग मान रखा है अगर बात करें अगर है इसलिए अगर तो परोगे सेटलाइक के अंदर अगर सेटलाइट के अंदर कोण सा दिखा रहा है है जिए रहा हुआ है है यह जया अगर दिमाग में रही चीजे तो थोड़ा जै अगर लाम व्वध में सुंक्षा इंदर नहीं तो हमें कौन सा करना ओगा गराना करना होगा इस बात का द्य है कोई बढ़ी बात नहीं पॉश्रपिर है राजस्तान की बात कि पतंगाकार किया है है?" कि पतंगाकार कि है इस परकार के ऊती ना इस परकार राजस्तान की इस पर करती बता गती है ठीक है या फिर विश्म कोणी ए चत्रबूज के समान है जिसके विश्म कोण है राजस्तान की स्थलाकृती पहली बार भताने वाला विद्वान कौन था इसकी बात में थी और हैं कौन था और टी एच्ट हैंडेश हैंडेश ले था जो थी तो नो बद तो कौन था जेपुर्यास्त का हेल्थ ऑफिसर यानि कि जो हेल्थ से जुड़ी समझ चाहिए थी वह कौन हैंडल करता था ती एच हैंडल हैंडल ले करता था और इसने एक परकार से आप जोड़ सकते हो कि बाई के उपर बाई का हैंडल पकड़के यह राजस्तान के चारों और था और इसने बताया था कि किस परकार की राजस्तान की आप करती है इस परकार भी आप इसको जोड़ सकते हैं ठीक है इस बात यह होगी बात और क्या था कि यह राजजा स्वाई वहां के राजजा थे जैपूर के स्वाई कौन थे स्वाई राम सिंग दूटे कौन थे स्व ने कि दुटूर रियासत कि उसके विद्ट फीस चाब्स नितरों और कि कहने पर यह किसे ने क्या था कि जैपूर को गेरवे रंग में रंगवा दो यादि है आज के समय में गुलाबी सहर या फिर सिटी के नाम से जानते हैं जैपूर को उसको रंगवाने का जो सला दी ती व किसे बात का भी हमें ध्यान रखना है से ठीक है राज़तान की कुल स्थलिय शिमा कितनी है 5920 किलो मेटर है if you have 5,920 किलो मेटर है इस बात का भी हमें ध्यान रखना है ठीक है किद यह पांस हजार 920 km ठीक है सिंपल सा है अगर से यह देखो अंतरजी शिमा कि बात कि जाय तो कितनी आ जाएगी 4850 km अंतरश्टे शिमा की बात करें तो वह तो वह कितनी आ जाएगी वह जाएगी 1070 km ठीक है लाजनात में तो इसके इधा इंडर राज्य कौन सी यह बताऊ यह बता है कितने राज्य बारत में राज्य सिमारे कौन सा आजाएगा उसके बाद कौन सा है कौन सा यहshaw यूपी आ जाएगा फिर एम पी आ जाएगा पिर निचे निचे कौन सा है गुजरावाद तो ये पांच राजे सीमा साजा करते हैं और ये पुल मिलाकर कितने किलोमेटर की सीमा साजा करते हैं 41850 P00 की सिमा साजा करते हैं ठीक है आगे देखू अंत्राइश्टे सिमा अंत्राइश्टे सिमा की बात करें तो राज्जस्तान का एक लाव कोछma देश जो सिमा बनाता है वह पाकिस्तान । और फ Canadian साजा करता है इस बात का भी हमें द्याना रखना है राजस्तान की कुल स्थल्य सीमा की बात करें में अंतराश्टे सीमा का परतिशत कि अगर हम बात करें तो कितना आ जाएगा वह आ अगर हम बात करें अगर हम अंतराश्टे सीमा कि बात करें तो अंतराश्टे सीमा कितनी है 4,850 km है तो बिश्क का प्रतिशक कितना जाएगा गटादो सो में से घठादो फिर राट नो तीन प्रतिशता जाएगा और ऊपना अंतरज ये सीमा के साथ फिर आता है बारत की पाकिस्तान के साथ लगती है वो रेखा है रेट कलीफ रेखा कितना परतिशत भाग राधिस्तान में है 32.193 कितना है 32.193 कितनी किलोमेटर की सीमा बनाता है 1070 किलोमेटर की अगर बारत की पाकिस्तान के कुल तलिय सीमा कितनी मनाता है तो वो जाएका अपना 3310 किलोमेटर तो बनती है बारत के साथ इसके साथ बारत के साथ उसमें से राज़स्तान के साथ कितनी लगती है 1070 किलोमेटर लगती है ठीक है आगी बात समझे में यह हो गया पूरा सब्सक्रांढा हो और कि बरेट क्लीव रेखा के बारे मिन बात इसको बनाने वाले का आज़कुन सर किलीव है और इसका अ करत्कोका हुएं हो अगर इसके निर्दारण की बात करें तो इसका निर्दारण किया गया था मान चित्र पर निर्दारण किया गया था कलम के माध्यम से मान चित्र पर कलम के द्वारा इसका निर्दारण किया गया था किसका रेड़ कलीप रेका का मान चित्र पर मान चित्र पर कलम से बंगे लिख सकते हुनि लुए विश्वों में एक मत्र रिखा थी जिसके प्रव कहां पर क्या हूं नाच्छन के द्वारा कि यह यह सहसे यह बाग पाकिस्तान पार्द का होगा ठीक है आगे समझ में यह आपकी पॉट्टेंट क्लास होगे कोई समय क्लास के अंदर होगी क्लास पूरी complete और यह देखो आपको ध्यान रखना है कि मैंने पहले बताएगे इसके अंदर ज्यादा मेप का खेल नहीं था आगे जिससे भी हम आगे बढ़ेंगे तो मेप का खेल शांदार तरीके से होगा मेप के अंदर हम समझ जाएगे पूरी तरीके से तो सबसे प और मैं आपको समझाओंगा तो आपके एकदम परफेक्ट रूप से आपके दिमाग में वो फिट हो जाएगी तो इस बात का पहले द्यान रखना है कि आपके पास मेप होना से यह दूसरी बाती है कि आप रजिश्टर रखो त्यार करके रखो ठीक है जिससे आप यह सारी क पूरे कंपलेट हो जाएंगे दावा करता हूँ कि इस में से आपका एक वह गल्त नहीं होगा है इमानदारी मतलब नहीं करोगे तो आप जरूर देखो करना है पहले बार मैं क्लास ले रहा हूं लेकिन आपके पास लेकर आ रहा हूं तो इसके अंदर तो आप इसको उतार लेना चाहिए वहां से उतार लेना ठीक है तो इसके लावा आप हिंदी पॉइंट एप्लिकेशन है जो डाउनलेड कर लेना जिसमें इसे सर के लगबग 20 के लिखाए ना तो लगब 20-22,000 सब्सक्राइबर इसके हो चुके हैं तो आप कर लेना डाउनलोड और इसमें से जुट जाना जहां पर आपको सारे नोट्स यह जो नोट्स ना वहां पर मिल जाएंगे जो टेस्ट श्रीज वगेरा ना इसके अंदर ही यह नोट्स मिल जाएंगे आपको निश्वल को मिल जाएंगे ठीक है इसके अलावा यूट्यूब चैनल के अंदर 170K पलस हो चुके है ठीक है तो मैं यही कहूँगा कि चैनल को लाइक करना है सब्सक्राइब करना है वीडियो प्रसंद आए तो सेर भी करना है ठीक है तो कैसी लगी आपको ये क्लास तो कमेंट के मादन से आप लोग सब बताएंगे ठीक है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद अबार जैहिन जैवार